हमारे धर्म में रत्न एक ऐसा माध्यम है जिसके उपर बहुत जादा विश्वास किया जाता है कहा जाता है कि अगर राशी की अनुसार रत्नों को धारण किया जाए तो एक सही रत्न एक रंक को राजा बनाने का काम करता है लेकिन वही अगर गलत रत्न को धारण कर लिया जाए तो एक राजा भी रंक बन जाता है जिहां रत्नों की दुनिया में पन्ना रत्न को बहुत जादा महत्ता दी जाती है और आज हम आपको अपने इस रिपोर्ट में पन्ना रत्न के ही कुछ फायदे बताने जा रहे हैं लेकिन आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि जब भी आप पन्ना रत्न को धारण करें तो एक बार विशिशग्यों से सलाह मश्वरा जरूर लें बता दें आप लोगों को यहाँ पर कि पन्ना रत्न को कठिनाईयों से अलर्जी से तंत्रिका विकार और स्वासन संबंदे बिमारियों को दूर करने के लिए माना जाता है जी हाँ कई बिमारियों को भी पन्ना रत्न दूर करता है इन में से किसी भी कठिनाई से अगर आपको उबरना है तो आपको पन्ना रत्न धारण करना चाहिए वहीं आपको यहाँ पर ये भी बता दे कि पन्ना रत्न को भगवान बुद्ध का प्रतीक माना जाता है वेक्ती को बहतर समझने की शक्ति मिलती है पन्ना रत्न से जिससे जीवन और उसके अनुभवों की बहतर समझ उसे मिलती है अगर आप एक पन्ना रत्न पहनते हैं तो जोतिशी के साथ-साथ रत्न विशेशग्य से परामर्ष आपको जरूर लेना चाहिए क्योंकि जोतिशी आपको बताएगा कि क्या सच में पन्ना रत्म आपके भाग्य के लिए सही है और एक विशेशग्य आपको सही पत्थर की जी हाँ रत्नों की दुनिया में बहुत से रत्न है जो हर एक इंसान के लिए फायदे मंद होता है उसमें से आपको विशेशग्य ही बताएगा कि आपकी अनुसार कौन सा रत्म आपके लिए सर्वश्रेश्ट है नेक्स्ट इनाइन स्प्रीचुन से आर्दिक रिपोर्ट